हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल the exam helper में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम टारगेट SSC MTS 2021 का वीडियो नंबर दो लेकर आए हैं। इससे पहले एक वीडियो हमने अपलोड कर दिया है, जो कि आपके जो एग्ज़ाम होने वाले हैं पाँच अक्टूबर से, उनके लिए जो प्रीवियस ईयर के जो जीके थे ना, उनमें से भी वो वाले जीके क्वेश्चन जो पचास पचास बार से भी ज़्यादा बार पूछे गए हैं, वो प्रश्न हम इसमें से चुन चुन कर लेकर आए हैं। अगर आप किसी का भी पाँच अक्टूबर या उसके बाद से पेपर है तो इन प्रश्नों को अवश्य देख के जाइएगा। बहुत ही कम समय में हम ये वीडियो बनाते हैं, लगभग बीस मिनट या पच्चीस मिनट के अंदर आपको पचास से सौ क्वेश्चन हम करा देते हैं इस वीडियो में। कुछ भी फालतू की हम इसमें बकवास नहीं करते हैं, ठीक है ना। और अंतिम दस दिन के लिए स्ट्रेटजी लाई गई थी हमने, ठीक है। तो इसका वीडियो नंबर सेकंड है, एक वीडियो अपलोड हो चुका है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाइए सबसे पहले उस वीडियो को देख लीजिए। चलिए हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, देखिए उस समय का क्वेश्चन था, उस समय पूछा गया था कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ यानी कि जो एफ I H होता है, F I H federation international hockey के द्वारा किसे मेंस ऑफ the player 2019 घोषित किया गया था, तो होते हैं मनप्रीत सिंह। ये कौन है? तो ये हमारी इंडियन हॉकी के कैप्टन हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इन्हें घोषित किया गया था वर्ष 2019 में, ये करंट अफेयर पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटिंग के क्षेत्र में वीजीए का क्या अर्थ होता है, इसका फुल फॉर्म पूछा गया था, तो वीडियो ग्राफिक्स एरे हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वीडियो ग्राफिक्स एरे, ठीक है। तो कंप्यूटर के भी एक दो क्वेश्चन वो डालता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिसंबर 2019, देखिए एक और करंट का पूछा गया था, मैं भारतीय थल सेना के नए सेना प्रमुख बने थे उस समय मनोज मुकुंद नरवाने, ये पूछा गया था। तो इस समय भी जो हमारे इंडियन आर्मी के प्रमुख हैं वो भी मनोज मुकुंद नरवाने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटीन्स कितने अमीनो एसिड से मिलकर बना होता है, ये ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा गया है। तो प्रोटीन जो है ये बीस अमीनो एसिड्स से मिलकर बना होता है, ठीक है ना, अमीनो अम्ल से मिलकर बना होता है बीस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद अलाउद्दीन खां अलादिया खां हिंदुस्तानी संगीत के किस घराने से संबंधित है? तो जयपुर घराना हो जाएगा, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि एप्पल के द्वारा जारी सफारी, सफारी एक ब्राउज़र करके था, तो एप्पल के द्वारा इसे कब जारी किया गया था? तो वर्ष 2003 में एप्पल के द्वारा सफारी जो ब्राउज़र था उसको जारी किया गया था, ठीक है। टिहरी बांध की लेंथ हाइट पूछी गई थी कितनी है, तो आपको मालूम होगा जो टिहरी बांध है ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। क्या है? भारत का ऊंचा, ठीक है, सबसे ऊंचा बांध है भारत का, ठीक है। कहाँ पर है? तो ये महानदी पर स्थित है उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में महानदी पर स्थित है, सॉरी सॉरी ये उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ पर? उत्तराखंड में, उत्तराखंड में स्थित है ये भागीरथी नदी पर, ठीक है, भागीरथी नदी पर स्थित है टिहरी बांध उत्तराखंड में। इसकी जो हाइट पूछी गई थी 260.5 मीटर हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से किसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019 में लगा था? तो दीपा मलिक, और इनके साथ कौन थे? बजरंग पुनिया जी, इनको मिला था 2019 का। और 2020 में किसे किसे मिला था? 2020 की हम डिस्कस कर लेते हैं, तो रोहित शर्मा हो जाएंगे, एक पाँच लोगों को दिया गया था, ये ध्यान रखना, ठीक है। आपसे नंबर भी पूछ सकता है कितने लोगों को मिला था, पाँच। रोहित शर्मा हो जाएंगे जो क्रिकेटर है, ठीक है। विनेश फोगाट जो कि हमारी महिला पहलवान है, ठीक है, विनेश फोगाट जी। इसके बाद मनिका बत्रा जो कि टेबल टेनिस हो जाएंगी, ठीक है। इसके बाद मरियप्पन थंगावेलु, मरियप्पन थंगावेलू, ठीक है, जो कि एक धावक हैं, पैरा एथलीट्स हैं। इसके बाद हो जाएंगी रानी रामपाल, जो कि हॉकी की रानी है, उनको दिया गया था, ठीक है। तो ये ये आप याद रखिएगा नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो यार इस वीडियो को जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत ही सोच समझ के वीडियो बनाया गया है। इससे डायरेक्ट आपको जो है क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और आप हमारी जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसके लिए आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम क्वेश्चन नाइन नंबर नाइन कर लेते हैं। उन्नीस सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ पचहत्तर से जब सतहत्तर में आपातकाल लगाया गया था तो उस दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो इस समय प्रधानमंत्री कौन थे? इंदिरा गांधी। राष्ट्रपति पूछा गया था तो फखरुद्दीन अली अहमद हो जाएंगे। दसवां था कि अमृतसर संधि, ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन है। अमृतसर संधि पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो अठारह सौ नौ में ये हस्ताक्षर किए गए थे। डायरेक्ट सन पूछता है इसकी, ठीक है। इसके बाद रैले आयोग का संबंध किससे था? इसे उन्नीस सौ दो में लाया गया था। तो इसको शिक्षा जो व्यवस्था थी उसमें सुधारों हेतु लाया गया था। शिक्षा जो हमारी व्यवस्था उसमें सुधार हेतु रैले आयोग बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, वर्ष 2019 का पद्मश्री यानी जो पद्म पुरस्कार थे उसमें 2019 के रिलेटेड पूछा, तो आप 2021 के जो पद्मश्री मिले हैं वो आप उनमें से पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री तीनों को याद याद करके जाइएगा, एक क्वेश्चन आपको डेफिनेटली मिलने वाला है। वो ये पूछा था 2019 में नर्तकी नटराज को कौन सा पुरस्कार मिला था, तो पद्मश्री मिला था, ठीक है। इसके बाद सार्क जो है यानी कि दक्षेस जिसे बोलते हैं का सचिवालय कब स्थापित किया गया था, तो उन्नीस सौ सतासी। और इसकी स्थापना कब हुई थी सार्क की? ये हुई थी उन्नीस सौ पचासी में। बट इसका सचिवालय पूछा गया था, ये ध्यान रखना, ये गलती करते थे स्टूडेंट और ज़्यादातर स्टूडेंट्स गलती करके आए थे। उन्नीस सौ सतासी में सचिवालय बना था। नेक्स्ट देख लीजिए, मैग्नस कार्लसन किस खेल से संबंधित है? तो ये अमेरिका के प्लेयर हैं जो कि चेस चेस खेलते हैं, चेस के बहुत बड़े प्लेयर हैं, शतरंज के जाने माने प्लेयर हैं ये मैग्नस कार्लसन, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीवों में खुला परिसंचरण तंत्र जो है पाया जाता है? तो मोलस्का हो जाएगा, जिसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, कितने भारतीय राज्यों की सीमाएं भूटान की सीमा से लगती हैं? जो हमारा भूटान है ना, वो हमारे जो भारतीय राज्य हैं कितने, मतलब जो भूटान यहाँ पे कुछ स्थित है, ठीक है, ये हमारा भारत भारतीय राज्य कुछ, ठीक है, इस तरीके से कुछ है, ये भूट मतलब यहाँ तक है, ये ऐसे कैसे, तो यहाँ भूटान है, यहाँ नेपाल है। तो भूटान जो है ना, इससे कितनी सीमाएं लगती हैं? तो चार राज्यों की जो है सीमाएं लगती हैं भूटान से, ठीक है ना। इसके बाद वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार केरल में लिंगानुपात पूछा गया था, सेक्स रेशियो कितना था, तो एक हज़ार चौरासी हो जाएगा, जो कि हाईएस्ट था, ठीक है। और इस जो साक्षरता दर है वो है 94% केरल की, जो कि ये भी साक्षरता दर भी हाईएस्ट हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम कब लागू किया गया था? तो उन्नीस सौ अठहत्तर में चवालीसवां संविधान संशोधन लागू किया गया था। फ्रेंड्स, इससे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और निकलकर पूछता वो कि जो हमारा संपत्ति का जो अधिकार है इसे किस संविधान संशोधन के द्वारा हटाया गया था? तो यही संविधान संशोधन था जिसके द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटाया गया था। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, ईडन गार्डन जो कोलकाता में स्थित है, ठीक है, इस या तो आपसे पूछेगा ईडन गार्डन कहाँ स्थित है, कोलकाता, बट इसमें स्थापना पूछ ली गई थी कब हुई थी, तो अट्ठारह सौ चौंसठ हो जाएगा, कब? एटीन सिक्सटी फोर में इसकी स्थापना हुई थी।
नेक्स्ट देखिए, ये पुस्तक है प्रसिद्ध the God of small things के लेखक कौन है? तो अरुंधति राय, और इसे मैन बुकर अवार्ड मिल चुका है, इसलिए ये जो बुक है ये कई बार, लगभग सौ से भी ज़्यादा बार ये बुक पूछी गई है, ठीक है, the God of small small things. और अरुंधति राय से रिलेटेड जो भी आपको बुक लिखे ना, बिल्कुल नोट कर लीजिएगा इस चीज़ को, हंड्रेड परसेंट वो बुक पूछी जानी है, ठीक है। अभी एक अरुंधति रॉय की आई थी जिसका नाम था आज़ादी करके, आज़ादी फिस्कल फिस्कल फेडरलिज्म करके, ठीक है, इस इस तरीके से आई थी, तो उसको आप याद रखिए, लेटेस्ट है ये, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख के जितने भी राष्ट्रीय उद्यान हैं आप रट लीजिएगा, इनसे जुड़ा हुआ कोई भी फैक्ट आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि अभी वर्तमान में ये लेटेस्ट करंट अफेयर बना हुआ है। नेक्स्ट है कि सागा दावा करके ये किस राज्य का त्यौहार है? तो सिक्किम का हो जाएगा, बहुत ही फेमस त्यौहार है, ठीक है, सागा दावा सिक्किम का। इसके बाद पूछा गया था चांदी का जो अपेक्षित घनत्व होता है, यानी कि जो डेंसिटी होती है चांदी की, वो पूछी गई थी, तो वो होती है टेन पॉइंट एट करके, ठीक है, यही इसी तरीके से ऑप्शन दे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, भारत के कृषि क्षेत्र में जो हमारा भारत का कृषि क्षेत्र है उसमें किस प्रकार की बेरोजगारी बेरोजगारी पाई जाती है? तो देखिए प्रचंड बेरोजगारी जो है पाई जाती है हमारे भारत के कृषि क्षेत्र में, ठीक है, तो ये इसको याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है, ये उस, उस समय पूछा गया था कब, दो हज़ार उन्नीस में, बट दो हज़ार बीस में ये और भी ज़्यादा इनकी दो हज़ार इक्कीस में ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अभी ये मालूम होगा कि जो हमारे टोक्यो ओलंपिक हुए थे दो हज़ार बीस में, कहाँ पर हुए थे? जापान में हुए थे टोक्यो, ठीक है। तो उसमें नीरज चोपड़ा जी ने क्या जीता है? गोल्ड जीता है हमारे लिए, ठीक है, गोल्ड जीता, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। और इनका संबंध कहाँ से? हरियाणा से ये बिलोंग करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। और इनका जो गोल्डन जो निकनेम है वो क्या है? गोल्डन बॉय, क्या है? गोल्डन बॉय इनका निकनेम हो जाएगा। और ये आर्मी में सूबेदार थे, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, पूछ सकता है, ठीक है। चार मीनार कहाँ स्थित है? तो हैदराबाद में हो जाएगा। कब इसे किसने बनवाया था? कुली कुतुब शाह, कुली कुतुब शाह के द्वारा बनवाया गया था। कब बनवाया गया था? पंद्रह सौ इक्यानवे में, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, वर्ष डैश में नहीं सॉरी डैश ने कोई व्यक्ति का नाम है दो हज़ार छः में, वर्ष दो हज़ार छः में पाकिस्तान के विरुद्ध पहले ही ओवर में हैट्रिक यानी कि तीन विकेट ली थी, और ऐसा वे करने वाले आज तक के और एकमात्र गेंदबाज है कौन है? इरफान पठान। तो इरफान पठान ने पाकिस्तान के विरुद्ध दो हज़ार छः में पहले ही ओवर डाला था, उसमें तीन हैट्रिक मतलब तीन विकेट ले ली थी, हैट्रिक लगाई थी, और विश्व के एकमात्र गेंदबाज है ये, ठीक है ना। इसके बाद है सबसे बड़ी नदी नदी द्वीप, सबसे बड़ा जो नदी द्वीप है जिसका नाम है माजुली द्वीप, ये कहाँ स्थित है? तो ब्रह्मपुत्र में। इसमें नदी पूछी गई थी किस नदी पर है, अगर आपसे जगह पूछी जाए तो असम हो जाएगा, ठीक है, कहाँ पर स्थित है? असम में, ठीक है। अभी यहाँ की एक घटना आई थी, इसमें एक बोट डूब गई थी, इसमें कम से कम चालीस या पचास लोगों की मृत्यु हो गई थी, ठीक है ना। अभी लेटेस्ट न्यूज़ है दस पंद्रह दिन पहले की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीली क्रांति का संबंध किससे हो जाएगा? तो मत्स्य उत्पादन से हो जाएगा नीली क्रांति। और अगर ठीक है आपसे मुझे हरित क्रांति का संबंध किससे, तो हरित क्रांति से गेहूं और अनाज से हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, भारत की पहली मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थी? ठीक है, महिला मुख्य चुनाव आयुक्त तो कौन थी? ये रमा देवी हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। मुख्य चुनाव आयुक्त यानी जो चुनाव करवाते हैं ना वो, ठीक है। और वर्तमान में भारत के जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो कौन है? तो सुशील चंद्रा हो जाएंगे, ठीक है, सुशील चंद्रा, ये आप याद रखिए। दोस्तों मैं जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूँ ना वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो इनको प्लीज़ नोट कर लीजिएगा अपने नोटबुक में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, किस पाकिस्तानी जनरल ने वर्ष 1999 में अपने देश में सैन्य शासन लागू किया था? तो परवेज मुशर्रफ थे, जो कि उस समय जनरल जनरल थे पाकिस्तान के, उन्होंने उन्नीस सौ निन्यानवे में सैन्य शासन लागू कर दिया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, एक बुक है जो कि साइंस की बुक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बार पूछी गई है, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, ठीक है, यानी कि जो जातियों की जन्म हुआ है वो कहाँ से हुआ, द ओरिजिन ऑफ, ठीक है ना, तो वो चार्ल्स डार्विन के द्वारा लिखी थी, चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, पाँच मार्च 1931 को संवैधानिक सुधारों की शर्तों पर बातचीत करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से मोहनदास करमचंद गांधी ने डैश के साथ उच्च स्तरीय आधिकारिक बैठक में लिया था, तो लॉर्ड इरविन। देखिए सीधा सीधा प्रश्न था ये कि वो गांधी इरविन समझौता कब होता है, गांधी इरविन समझौता कब होता है, ये डायरेक्ट पूछता है वो क्वेश्चन, तो डेट पूछता है आपसे, तो वो थी पाँच मार्च 1931। बट इस क्वेश्चन में देखिए कितना घुमाया गया आपको, देखिए मतलब ये आपसे पूछा गया कि पाँच मार्च 1931 को, ठीक है, डेट दे रखी, संवैधानिक सुधारों की शर्तों पर संवैधानिक सुधारों के लिए समझौता हुआ था, उस पर बातचीत करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से, यानी कि इंडियन कांग्रेस जो थी उसकी तरफ से मोहन चंद क्रम मोहन जो गांधी जी गए थे, इन्होंने किसके साथ बैठक की थी, तो लॉर्ड इरविन के साथ। मतलब इस तरीके से घुमा दिया उस क्वेश्चन को, ठीक है, तो आप याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि किसी भी व्यक्ति विशेष निर्णय या कानून को रोकने के लिए किसी व्यक्ति या पार्टी या राष्ट्र के अधिकार को क्या कहा जाता है, तो वीटो। यानी कि देखिए जो हमारे जैसे कि कोई भी कानून लागू करना होता है, अगर जो हमारा लास्ट में जो हमारा जो कानून है ना, जैसे कोई भी कानून बना दिया, संसद बनाती है कानून, इसे लागू कौन करता है, राष्ट्रपति। तो ये राष्ट्रपति के पास जब जाता है, संसद ने पास कर दिया, कानून बना दिया, ठीक है, अब ये जाएगा राष्ट्रपति के पास, ठीक है, राष्ट्रपति के पास अगर राष्ट्रपति चाहे तो इसे अपने पास रख लेता है, उसने कही अरे यार ये मतलब बेकार बेकार कानून है या फिर जो हमारे जो होना चाहिए सही तरीके से वो बना नहीं है, तो राष्ट्रपति इसे क्या करता है, अपनी जेब में रख लेता है और उसे लागू नहीं करता। इसी को कहते हैं वीटो, यानी कि अपने पास शक्ति रख लेना, मतलब कि उसके बारे में कोई भी निर्णय ना देना, ठीक है ना, इस तरीके से होता है वीटो करके, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए वर्ष 2020 का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, ये उस समय पूछा गया था 2019 का, मैंने इसे कन्वर्ट कर दिया 2020 में। तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री दो जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार हुए 2020 के, इसमें सर्व सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला, तो कंगना रनौत हो जाएंगी, इनको मिला है मणिकर्णिका और पंगा मूवी के लिए, ठीक है ना, इस तरीके से। और सर्वश्रेष्ठ जो मूवी रही वो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में वो थी छिछोरे, जो कि आपको मालूम है सुशांत सुशांत सिंह की थी, सुशांत कुमार सिंह की, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, 2020 के ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ रहा है, तो मैंने बताया था आपको टोक्यो में हो रहा है 2020 के ओलंपिक खेलों का आयोजन, ठीक है। कौन से नंबर के थे ये, बत्तीसवें नंबर के थे। इससे पहले कहाँ हुए थे, रियो में हुए थे, ठीक है, रियो ओलंपिक ब्राज़ील के शहर है रियो 2016 में, ठीक है। इसमें भारत ने कितने गोल्ड जीते हैं, सत्रह, वो सॉरी सात मेडल जीते हैं, इसमें एक गोल्ड है और भारत की जो रैंक थी वो थी अड़तालीसवीं, ठीक है। आप ये सारे फैक्ट्स याद रखिएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, निम्न में से कौन सा भारतीय शास्त्रीय संगीत की प्रमुख गायिका रही हैं, तो हमारे जो शास्त्रीय संगीत है भारतीय, उसकी एक गायिका है जिनका नाम है सुधा शुभा मुदगल। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा फेमस जो है पर्सनैलिटी है ये, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, एक पूछा गया था कि जो हमारा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि B H U, B H U Banaras Hindu विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी, इसकी स्थापना किसने की थी? तो पंडित मदन मोहन मालवीय जी, जिन्हें हम महामना भी कहते हैं, ठीक है। या फिर आपको ऑप्शन में ऐसे करके भी दे सकता था महामना, तो महामना ने की थी, यानी कि पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने। एक एक मिनट फ्रेंड्स, ठीक है। तो पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने की थी बी एच यू की स्थापना। नेक्स्ट देख लीजिए, V C C I, V C C I के वर्तमान अध्यक्ष कौन हो जाएंगे? ये उस समय पूछा गया था, मैं अभी लेटेस्ट बता रहा हूँ आपको। सौरभ गांगुली हैं बी सी सी आई के अध्यक्ष। इसका मुख्यालय कहाँ हो जाएगा? मुंबई में हो जाएगा, वानखेड़े स्टेडियम में, ठीक है। तो अभी वर्तमान में सौरभ गांगुली जी उनतालीसवें नंबर के, ठीक है। अगला देखिए कि जो भारत और श्रीलंका को डैश के द्वारा विभाजित यानी कि अलग किया जाता है, यानी कि जो देखिए मैं आपको फोटो के माध्यम से समझाता हूँ। ये देखिए, ये तो हमारा भारत है कुछ इस तरीके से, और यहाँ श्रीलंका है यहाँ कुछ इस तरीके से। तो जो भारत को जो अलग करती है, जैसे करके जो अलग होता है भारत, इसको क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं पाक जल जल डमरू मध्य, यानी कि पाक जल संधि बोलते हैं इसे, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं हम। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, जो खरीफ की फसलें होती है ना, इनको डैश की मौसम शुरुआत के साथ ही बोई जाने वाली फसलों के रूप में वर्णित किया जाता है। यानी कि ये पूछा गया था जो खरीफ खरीफ फसलें होती हैं उनको किस मौसम की शुरुआत में ही बोया जाता है। तो वर्षा जैसी ऋतु आरंभ होती है ना, उस समय हम खरीफ की फसलों को बो देते हैं और इन्हें कब काटा जाता है? जनवरी, दिसंबर, जनवरी या और फरवरी में इन्हें काट लिया जाता है, ठीक है ना। इस तरीके से खरीफ की फसलें बोलते हैं। एक और क्वेश्चन पूछा गया था कि अगस्त अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश संसद में एक अधिनियम पारित किया गया जिसे कंपनी ने शासन को समाप्त, जिसने कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया गया था। इसे कौन सा अधिनियम या एक्ट कहा गया था? तो भारत सरकार अधिनियम लागू किया गया था। यह सिंपल सिंपल क्वेश्चन था ये कि भारत सरकार अधिनियम जो है कब लागू किया गया था? अठारह सौ अट्ठावन। बट उसे इस तरीके से घुमाया गया, देखिए मतलब बहुत ही ज़्यादा लंबा करके पूछ लिया, कुछ नहीं है, बच्चों को डराने के लिए पूछा जाता है। सिंपल था कि अठारह सौ अट्ठावन में कौन सा अधिनियम था? तो भारत सरकार अधिनियम। इससे पहले कंपनी का शासन चलता था, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट करके, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेगिस्तान डैश पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है। तो भारतीय रेगिस्तान जो है अरावली की पहाड़ियों में स्थित है, ठीक है ना। जो रेगिस्तान है राजस्थान में अरावली की जो पहाड़ियाँ वहाँ पर स्थित है, ठीक है। और आपसे पूछ ले दिल्ली कहाँ स्थित है? दिल्ली भी अरावली पहाड़ियों में स्थित है, ठीक है। ये फेमस क्वेश्चन है दिल्ली का वाला, बहुत बार पूछा जाता है। देखिए नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा परिसंचरण तंत्र प्रणाली का हिस्सा नहीं है? यानी हमारे शरीर में जो रक्त का परिसंचरण होता है, यानी कि रक्त का जो प्रवाह होता है, उसमें से कौन सा इसमें सहायक नहीं है या कौन सा हिस्सा नहीं है? तो बिल्ली हो जाएगा, बिल्ली करके होता है। धमनी, धमनियों के माध्यम से आपको मालूम है रक्त होता है, सिराएं भी होती हैं, कोशिकाओं के माध्यम से भी रक्त बहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग डैश के लिए नहीं किया जाता, ठीक है। चार ऑप्शन थे, इसमें आपको बताना था किसके लिए नहीं किया जाता, ठीक है, नहीं किया जाता किसका? Sodium hydroxide, N A O H, N A यानी एन ए यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी ओ एच, ठीक है। फॉर्मूला भी आपसे पूछ सकता है। तो अखबार बनाने में तो हम करते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का। इसके बाद देखिए धातुओं की चिकनाई हटाने में भी करते हैं, साबुन बनाने में भी करते हैं, अचार को परिरक्षित करने में, ये सही आंसर हो जाएगा, इसमें नहीं करते हैं हम सोडियम हाइड्रोक्साइड का, इसके लिए हम करते हैं सोडियम बेंजोएट, सोडियम बेंजोएट, ठीक है, बेंजोएट, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, जो हमारा आरबीआई यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है, ये उस समय पूछा गया था, मैंने इसको लेटेस्ट कर दिया। तो वर्तमान में कौन है, शक्तिकांत दास हो जाएंगे, जो कि पच्चीसवें नंबर के हो जाएंगे। और अगर आपसे पूछे रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ चौंतीस, डेट सहित पूछता है एक अप्रैल, एक अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कथकली की जो जड़ें हैं किस राज्य में है, तो केरल। बहुत ही फेमस क्वेश्चन, कम से कम पाँच सौ बार रिपीट, जितने भी एग्जाम हुए ना लगभग पूछा ही जाता है। कथकली किस राज्य का है, तो केरल का हो जाएगा। आपसे पूछे तमिलनाडु में कौन सा होता है, तो तमिलनाडु में होता है भारतनाट्यम, ठीक है, भरतनाट्यम। आंध्र प्रदेश में कौन सा होता है, कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, लास्ट जो हमारी स्लाइड पर चल रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो जरा सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, बहुत ही ज़्यादा मेहनत से आपके लिए क्वेश्चन निकाले गए थे, ठीक है। और हम ये वीडियो जब तक चलाते रहेंगे जब तक आपकी जो Ssc के एग्जाम है वो कंप्लीट नहीं हुए थे, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसको दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए अड़तालीसवें नंबर का क्वेश्चन हम कर लेते हैं। देखिए एजी एक महंगी कॉमन नर्म सफ़ेद और चमकदार धातु है जिसे आमतौर पर डैश के रूप में जाता है चांदी। कुछ नहीं है, चांदी का जो जो होता है ना, जो सूत्र एजी होता है, तो उसका ही वो लिख दिया। आपसे पूछ ले कि महंगी चांदी महंगी होती है, नरम होती है, सफ़ेद होती है, चमकदार भी होती है, बस क्या कहा जाता है चांदी, मतलब कुछ नहीं है, एजी का सूत्र पूछा गया था, सीधी सीधी बात घुमा फिरा के, ठीक है। नेक्स्ट है कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कान की हड्डी। देखिए इससे पहले हमने वीडियो डाला था, उसमें बताया गया था कि सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है, तो जांघ में होती है। कहाँ, जांघ में, जांघ में होती है, जिसे हम बोलते हैं फीमर, फीमर जो होती है जांघ में। कान की हड्डी कौन सी होती है, कान की होती है स्टेपीज, ठीक है, नाम भी पूछ सकता है आपसे हड्डी का स्टेपीज, ठीक है। नेक्स्ट देख ले, अंतिम क्वेश्चन है, जम्मू और कश्मीर को कौन सी धारा या अनुच्छेद के द्वारा विशेष दर्जा दिया गया था, तो धारा तीन सौ सत्तर जो हो जाएगी इसके द्वारा जो है जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था। तो वीडियो यहाँ पर एंड किया जाता है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।